Hello friend, SP education में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं Jharkhand PGT commerce की बात करने वाले हैं और जिसमें हम लोगों की जो सब्जेक्ट चल रहा है वो है संगठनात्मक सिद्धांतों का हम लोगों ने जो क्लास है उसको स्टार्ट किया है। अगर हम लोग बात करते हैं तो ये हम लोगों की सातवीं नंबर की क्लास रहने वाली है, जो सात नंबर हम लोगों ने अभी तक सिक्स छः क्लासों को कर लिया है और हम लोगों की ये सातवीं क्लास है और इसमें हम लोग MCQ जो हैं उनको देखने वाले हैं, जिनके जो मैं आप लोगों को प्रॉपर MCQ भी साथ ही साथ में करा रहा हूँ और प्लस में इसकी थ्योरी भी साथ ही साथ में करा रहा हूँ आप लोगों को, जिससे आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो हम लोग आज बात करने वाले हैं, अगर हम लोग बात करते हैं तो ये क्लास जो है वो झारखंड एसएससी कॉमर्स में अगर आप लोग पढ़ते हैं और तैयारी करते हैं तो उसमें भी काम आने वाली है और Jharkhand Municipal corporation की अगर हम लोग बात करते हैं तो उसमें भी काम आने वाली है संगठनात्मक सिद्धांतों की। तो हम लोग बिना समय गंवाए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसमें लिखा हुआ है कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की बात हम लोग इसमें करने वाले हैं कि शिक्षार्थी संगठन या फिर लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, इसको हम लोग कैसे समझते हैं। तो सबसे पहले इसमें लिखा हुआ है कि जो संगठन जो संगठन अनुकूल बनने तथा परिवर्तन की क्षमता विकसित कर लेता है, जो संगठन अनुकूल बनने तथा परिवर्तन की क्षमता विकसित कर लेता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे शिक्षार्थी संगठन कहते हैं, उसे शिक्षार्थी संगठन कहते हैं। संगठन के इस प्रारूप में, संगठन के इस प्रारूप में कंपनी अपने सदस्यों को सीखने की सुविधा भी प्रदान करती है, जिससे जैसे ट्रेनिंग अगर हम लोग बात करते हैं तो बहुत सी कंपनियों में ट्रेनिंग की बात आती है, तो सिखाने के लिए ये सब होती है, तो इन्हें शिक्षार्थी संगठन कहते हैं, जिससे वे अपने में सुधार कर सकें। इस संगठन में अनुकूलन और परिवर्तन की क्षमता निरंतर विकसित की जाती है। अनुकूलन और परिवर्तन की क्षमता निरंतर विकसित की जाती है। जैसे हर व्यक्ति सीखता है वैसे ही संगठन में वैसे ही संगठन भी अनुकूलन और परिवर्तन के लिए चीज़ें सीखते हैं। ठीक है, तो मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि शिक्षार्थी संगठन, तो जो संगठन अनुकूल बनने और परिवर्तन की क्षमता विकसित कर लेता है उसे हम लोग शिक्षार्थी संगठन कहते हैं। संगठन के इस प्रारूप में कंपनी अपने सदस्यों को सिखाने की सुविधा भी प्रदान करती है, सीखने की सुविधा भी प्रदान करती है, जिससे वे अपने में सुधार कर सकें और जो है उद्देश्यों को प्राप्त करने में हम लोगों की सहायता कर सकें। तो इस प्रकार के संगठन को हम लोग क्या कहते हैं, लर्निंग ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए हैं, इसीलिए मैंने आप लोगों को यहाँ से जो बिंदु है, मुख्य बिंदु है, इसको मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। अब यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि उद्देश्यों द्वारा प्रबंध की बात हम लोग करने वाले हैं कि उद्देश्यों द्वारा प्रबंध, ये टॉपिक जो है ये बहुत बार पूछा गया है, तो इसको भी हम लोग कर लेते हैं और समझ लेते हैं। कुछ बिंदुओं की बात हम लोग और करने वाले हैं कि परिस्थितियों में परिस्थितियों में परिवर्तन को पूरा करने के लिए, परिस्थितियों में परिवर्तन को पूरा करने के लिए लक्ष्य को बदलते रहना एमबीओ प्रोग्राम विफलता का उत्तरदायी कारक नहीं होता है। अर्थात उद्देश्यों द्वारा प्रबंध, अर्थात उद्देश्यों द्वारा प्रबंध प्रक्रिया के अंतर्गत जैसे जैसे व्यवसाय की स्थितियों में रणनीतिक परिवर्तन होते रहते हैं होते रहते हैं, उसी के अनुरूप व्यवसाय के लक्ष्यों में भी परिवर्तन उसके व्यवसाय के व्यवसाय के मूल उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है। और यदि बदली हुई परिस्थिति में ऐसा ना किया जाए तो उद्देश्यों की प्राप्ति में विफल हो जाएंगे। तो उद्देश्यों की प्राप्ति में कैसे हो जाएंगे? विफल हो जाएंगे। तो उद्देश्यों द्वारा प्रबंध में ये बातें कही जाती हैं। तो हम लोगों को इस बात से अच्छी तरीके से हम लोगों को मालूम चल गया कि परिवर्तनों में परिवर्तन को पूरा करने के लिए लक्ष्यों को बदलते रहना एमबीओ प्रोग्राम विफलता का उत्तरदायी कारक नहीं है। अर्थात अगर हम लोग बात करते हैं कि उद्देश्यों द्वारा जो प्रबंध प्रक्रिया के अंतर्गत हम लोग जैसे जैसे व्यवसाय की स्थिति में रणनीतिक परिवर्तन होते रहते हैं और उसी के अनुरूप हम लक्ष्य में भी परिवर्तन करते रहते हैं। अगर हम लोग लक्ष्यों में परिवर्तन का प्रयास नहीं करेंगे तो हम लोग विफल हो जाएंगे और वो प्रोग्राम विफल हो जाएगा। तो उस उद्देश्यों द्वारा प्रबंध में ये बातें हम लोगों की कही जाती हैं। अब हम लोग बात करने वाले हैं इनके MCQ की बाद में बात करेंगे। थोड़ी सी बातें मैं आप लोगों को कुछ और एक्स्ट्रा बातें बताने जाता हूं कि जैसे मान लो ये बातें मैंने आप लोगों को अच्छी तरीके से बताई हुई हैं, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। संगठन प्रक्रिया के बारे में अगर पूछा जाता है कि संगठन संगठन प्रक्रिया संगठन प्रक्रिया जो संगठन प्रक्रिया है उसको हम लोगों ने अगर हम लोग बात करते हैं कि संगठन प्रक्रिया को कितने भागों में बांटा जाता है तो बहुत से भाग हैं, अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग अपनी अपनी बातें कही गई हैं। लेकिन हम लोग फिर भी अगर हम लोग बात करते हैं एक नंबर में, तो एक नंबर में है सबसे पहले हम लोग करेंगे कार्य, कार्य की पहचान, कार्य की, कार्य की पहचान करेंगे, कार्य की पहचान, कार्य की पहचान एवं कार्य की पहचान एवं उसका विभाजन करेंगे। ये बातें मैंने आप लोगों को पहले ही बताई हुई हैं, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों का रिवीजन करवा के रखा हूँ, करवा दे रहा हूँ, जिससे आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। विभागीकरण करेंगे हम लोग, विभागीयकरण दूसरे नंबर में हम लोग करेंगे विभागीयकरण। और तीसरे नंबर की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे करेंगे कर्तव्यों का आवंटन करेंगे, कर्तव्यों का, कर्तव्यों का आवंटन करेंगे, कर्तव्यों का क्या करेंगे, आवंटन, आवंटन करेंगे। और चौथे नंबर की अगर हम लोग बात करते हैं तो सूचना, सूचना प्रेषित, सूचना प्रेषित, सूचना प्रेषित करने के संबंध, सूचना प्रेषित, सूचना प्रेषित करने के संबंध स्थापित करना, सूचना प्रेषित करने के संबंध, सूचना प्रेषित करने के संबंध स्थापित स्थापित करना, तो ये भी इनका एक प्रक्रिया में आता है। तो सबसे पहले हम लोगों ने कार्यों का पहचान एवं विभाजन किया जाएगा, उसके बाद विभागीकरण, उसके बाद कर्तव्यों का आवंटन और सूचना प्रेषित करने के संबंध में संबंध स्थापित करना। तो ये संगठन प्रक्रिया के कदम बोले जाते हैं, या संगठन प्रक्रिया की बात करिए कि ऑर्गेनाइजेशन प्रोसेस में क्या-क्या बातें आती हैं, तो उनको मैंने आप लोगों को बता दिया है। और भी कई राइटरों ने, कई विद्वानों ने अलग-अलग अपने अपने प्रक्रिया के अलग-अलग बताए हुए हैं। तो जॉर्ज आर टेरी ने अलग बताए हुए हैं, कुछ विद्वानों ने अलग बताए हुए हैं, लेकिन मैंने आप लोगों को एन सी ई आर टी के अकॉर्डिंग बता दिया है। अगर हम लोग बात करते हैं कि अधिकार क्या है, अगर पूछा जाता है कि अधिकार, तो अधिकार क्या है, इसके बारे में हम लोग देखते हैं कि अधिकार, तो अधिकार की अगर हम लोग बात करते हैं तो अधिकार से आशय, अधिकार से आशय, अधिकार से आशय, अधिकार से आशय किसी व्यक्ति को, अधिकार से आशय किसी, किसी व्यक्ति को, किसी व्यक्ति को प्राप्त उस वैधानिक शक्ति, प्राप्त उस वैधानिक शक्ति, वैधानिक शक्ति, वैधानिक शक्ति है जिसके आधार पर, जिसके, जिसके आधार पर, जिसके आधार पर वह दूसरों को, वह दूसरों को, वह दूसरों को आदेश दे सकता है, दूसरों को आदेश दे सकता, आदेश दे सकता है। तो सबसे पहले मैंने आप लोगों को संगठन प्रक्रिया बताई हुई है, फिर उसके बाद अधिकार बताया हुआ, ये सारी बातें मैंने आप लोगों को बताई हुई हैं पहले से, लेकिन मैंने आप लोगों को आज रिकॉल कर दिया है, दोबारा से बता दिया है कि अधिकार से आशय किसी व्यक्ति को उस प्राप्त वैधानिक शक्ति से है जिसके आधार पर वह दूसरों को आदेश दे सकता है, तो ये अधिकार होता है। और संगठन प्रक्रिया के बारे में अगर पूछा जाता है तो कार्य की पहचान एवं विभाजन करना, विभागीकरण करना, कर्तव्यों का आवंटन करना, सूचना प्रेषित करने के संबंध स्थापित करना, तो ये इनकी संगठन प्रक्रिया के होते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक की, बहुविकल्पीय क्वेश्चन लिखा हुआ है, आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है कि सबसे पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि अफवाहों, अफवाहों को बढ़ावा देने वाले संगठन स्वरूप को समझा जाता है। ऐसा कौन सा संगठन है जिसमें अफवाहों को बढ़ावा मिलता है? तो केंद्रीकृत संगठन में होता है, विकेंद्रीकृत संगठन में होता है ऐसा, अनौपचारिक संगठन में होता है या फिर औपचारिक संगठन में होता है। तो अनौपचारिक संगठन को हम लोग क्या कहते हैं, तो इसे अंगूरी लता संप्रेषण भी कहते हैं, अंगूरी लता भी बोलते हैं। तो इसमें हम लोग संप्रेषण की जब बात करेंगे तो संप्रेषण में आप लोगों को बताएंगे। तो अफवाहों को बढ़ावा देने वाले संगठन के स्वरूप को क्या समझा जाता है, तो इसको हम लोग क्या समझते हैं, तो इसका जो राइट आंसर होगा, तो इसका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गा नंबर क्वेश्चन इसका सही आंसर हो जाएगा कि अनौपचारिक संगठन जो होता है वो अब जिसमें अगर मान लो कि किसी के द्वारा हमें कोई बात बताई गई, जैसे मान लो मैंने कहा कि ये बात गोपनीय रखनी है, तो अनौपचारिक संगठन में क्या होता है कि वो बात गोपनीय नहीं होती है, वो मतलब एक, एक दूसरे को बताएगा, दूसरा तीसरे को, तीसरा चौथे को, इस प्रकार से वो अफवाहों को बढ़ावा मिलता है। तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर अगर हम लोग दो की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर दो में लिखा हुआ है कि उत्पादन रेखा पर आधारित सामूहिक, सामूहिक क्रिया अंग है। इसका सही आंसर आप लोगों को बताना है कि आंतरिक संगठन का है, प्रभागीय संगठन का है, या फिर कार्यात्मक संगठन का है, या फिर स्वायत्त शासित संगठन का है। इसका सही आंसर आप लोगों को बताना है कि क्रिया जो लिखा हुआ है, ये क्रिया लिखा हुआ है, क्रिया अंग है, तो ये क्रिया अंग किसका है, आंतरिक संगठन का अंग है, प्रभागीय संगठन का है, या फिर कार्यात्मक संगठन का है, या फिर स्वायत्त शासित संगठन का है। तो इसका जो सही आंसर है वो है हम लोगों का प्रभागीय संगठन का है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर तीन की बात करते हैं कि कार्य के आधार पर सामूहिक क्रिया अंग है। कार्य के आधार पर सामूहिक क्रिया जो है वो अंग है। इसका सही आंसर आप लोगों को बताना है कि विकेंद्रीकृत संगठन का अंग है, प्रभागीय संगठन का अंग है, कार्यात्मक संगठन का अंग है, या फिर केंद्रीकृत संगठन का अंग है। तो इसका सही आंसर आप लोगों को बताना है कि कार्य के आधार पर सामूहिक क्रिया अंग है, किसका अंग है। तो इसका जो सही आंसर है वो है हम लोगों का कार्य के आधार की अगर हम लोग बात करते हैं तो कार्य के आधार पर अगर हम लोग बांटते हैं तो इसे क्रियात्मक संगठन कहते हैं, और क्रियात्मक संगठन का अंग है क्रियात्मक संगठन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और क्रियात्मक संगठन मैंने आप लोगों को अच्छी तरीके से बताया हुआ है, और रेखा संगठन, रेखा संगठन भी मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की बात करते हैं कि निम्नलिखित में से कौन आंतरण का तत्व नहीं है। इनमें से जो कौन सा है जिसमें आंतरण नहीं किया जाता है, तो डेलीगेशन नहीं किया जाता है, उत्तरदेयता में डेलीगेशन नहीं कर सकते हैं, अधिकार का आंतरण नहीं कर सकते हैं, उत्तरदायित्व का आंतरण नहीं कर सकते हैं, या फिर अनौपचारिक संगठन का आंतरण नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे तत्व नहीं है पूछा गया है। तो निम्न में से कौन सा आंतरण का तत्व नहीं है, तो इसका जो सही आंसर है वो है हम लोगों का अनौपचारिक संगठन जो है, अनौपचारिक संगठन का जो आंतरण है उसमें नहीं करते हैं, अनौपचारिक संगठन में आंतरण का तत्व जो है वो नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, गा नंबर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, मतलब डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर पाँच की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच में लिखा हुआ है कि कार्य करते हुए, कार्य करते हुए अंतराक्रिया से अचानक बना सामाजिक संबंध कहलाता है। अचानक बना सामाजिक संबंध क्या कहलाता है? औपचारिक संगठन कहलाता है, अनौपचारिक संगठन कहलाता है, विकेंद्रीकरण कहलाता है या फिर आंतरण कहलाता है। मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि कार्य करते हुए अंतराक्रिया से अचानक कोई बना संबंध, जो सामाजिक संबंध है वो क्या कहलाता है, तो वो हम लोगों का अनौपचारिक संगठन कहलाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनौपचारिक संगठन राइट आंसर हो जाएगा। और अगर आप लोगों ने पिछली क्लासों को देखा होगा तो आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रहे होंगे क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर सिक्स में लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा श्रृंखला सोपान का अनुसरण अनुकरण नहीं करता है। निम्न में से कौन सा श्रृंखला सोपान का अनुकरण नहीं करता है? कार्यात्मक संगठन जो है वो इसका अनुकरण नहीं करता है, प्रभागीय संगठन अनुकरण नहीं करता है, औपचारिक संगठन अनुकरण नहीं करता है या फिर अनौपचारिक संगठन अनुकरण नहीं करता है। तो निम्न में से कौन सा संगठन जो है वो श्रृंखला सोपान, श्रृंखला सोपान का अनुकरण नहीं करता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनौपचारिक संगठन हो जाएगा। औपचारिक संगठन मान लो ऊपर से नीचे की ओर या नीचे से ऊपर की ओर चलते हैं। तो कार्यात्मक संगठन का मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल बताया था। उसके बाद प्रभागीय संगठन में हम लोगों को प्रॉपर चलते हैं, लेकिन अनौपचारिक संगठन में मान लो कि संगठन इस प्रकार से चलता है और कहीं इस प्रकार से चलने लगा, कहीं मान लो इस प्रकार से चलने लगा, कहीं इस प्रकार से, तो इस प्रकार से इसका कोई एक श्रृंखला नहीं है इसकी, और इसीलिए इसे क्या कहते हैं? अनौपचारिक संगठन कहते हैं, मतलब इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मतलब डी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, अनौपचारिक संगठन इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं कि एक लंबा ढांचा होता है, एक लंबा ढांचा होता है प्रबंध की सकुड़ी हुई श्रृंखला में, प्रबंध की फैली हुई श्रृंखला में, प्रबंध की कोई श्रृंखला नहीं है या फिर प्रबंध के कम स्तर। तो एक लंबा ढांचा किसमें होता है? एक लंबा ढांचा जो होता है वो इसका सही आंसर है कि प्रबंध की सकुड़ी हुई श्रृंखला का इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर आठ में लिखा हुआ है कि केंद्रीकरण से तात्पर्य है। केंद्रीकरण से क्या तात्पर्य है? निर्णय लेने में अधिकारों को सुरक्षित रखना, निर्णय लेने के अधिकारों का बिखराव करना नहीं, इसे बिखराव में क्या कहते हैं? बिखराव करना को तो विकेंद्रीकरण कहते हैं। प्रभागों का लाभ केंद्र बनना या फिर नए केंद्रों तथा शाखाओं को खोलना, तो ये भी नहीं है। और इसका जो राइट आंसर है तो ये भी नहीं हो सकता। तो इसका राइट आंसर क्या होगा कि निर्णय लेने में अधिकारों को सुरक्षित रखना, मतलब अपने पास रखना, कोई भी निर्णय है वो अपने पास रखना। तो इस प्रकार का जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसे केंद्रीकरण कहते हैं। वो केंद्रीकरण और विकेंद्रीकरण मैंने सारा का सारा बताया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट, और नेक्स्ट में लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, नाइन नंबर में लिखा हुआ है कि आंतरण को आंतरण को प्रभावी बनाने के लिए आवश्यक है, आंतरण को प्रभावी बनाने के लिए आवश्यक है उत्तरदायित्व भी साथ हो, कि उत्तरदायित्व भी साथ हो, अधिकार या फिर जनशक्ति, प्रोत्साहन या फिर प्रवर्तन। तो आंतरण को प्रभावी बनाने के लिए आवश्यक है उत्तरदायित्व भी साथ हो, तो इसके साथ में क्या होना चाहिए, अधिकार होना चाहिए, जनशक्ति होना चाहिए, प्रोत्साहन होना चाहिए या फिर प्रवर्तन होना चाहिए। तो अगर हमें कोई काम दिया गया है उसके साथ में हमें अधिकार भी दिया गया हो तभी उस काम को हम करेंगे। और ये बातें मैंने आप लोगों को पहले ही बताई हुई हैं आंतरण की बात में, ठीक है। आंतरण जिसे हम लोग बार बार डेलीगेशन कहते हैं, भारार्पण कहते हैं, प्रत्यार्पण कहते हैं, तो इस बातों को आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद नेक्स्ट में और लास्ट आज का हम लोगों का आखिरी क्वेश्चन है, छोटी क्लास है लेकिन हम लोगों की काफ़ी बेनिफिशियल क्लास रहने वाली है। हम लोग छोटी छोटी क्लासों करके बहुत सी चीज़ें आप लोगों के सामने रख रहे हैं। लास्ट नंबर लिखा हुआ है कि प्रबंध के विस्तार से तात्पर्य है, प्रबंध के विस्तार से तात्पर्य है प्रबंधकों की संख्या से, एक प्रबंधक की नियुक्ति के समय की सीमा जिसके लिए उसे नियुक्ति दी गई है, एक उच्च अधिकारी के अंतर्गत कार्य करने वाले अधीनस्थों की गणना या फिर शीर्ष प्रबंधक के सदस्यों की गणना। तो प्रबंध के विस्तार से तात्पर्य है, तो प्रबंध के विस्तार से तात्पर्य है कि एक उच्च अधिकारी के अंतर्गत कार्य करने वाले अधीनस्थों की संख्या की गणना करना एक प्रबंध के विस्तार से इसमें तात्पर्य होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन। तो आज की क्लास में मैंने आप लोगों को टॉप दस MCQ कराए, जो टॉप दस MCQ है उनको आने वाले हैं। और उसके बाद मैंने आप लोगों को संगठन प्रक्रिया के बारे में बताया, अधिकार के बारे में मैंने आप लोगों को कुछ बातें बताई, क्योंकि ये बातें मैंने पहले ही आप लोगों को बता दी हैं। उसके बाद मैंने आप लोगों को उद्देश्यों द्वारा प्रबंध के बारे में बात की और मैंने आप लोगों को शिक्षार्थी संगठन के बारे में बताया। अगर आप लोग b.com की तैयारी करते हैं या फिर tgt PGT commerce की तैयारी करते हैं या फिर झारखंड के जो हैं कॉमर्स के रिलेटेड कोई भी एग्जाम की बात करते हैं, तो मैं आप लोगों को अच्छी तरीके से, चाहे किसी भी राज्य की बात करते हैं, हम लोग बिहार की बात करते हैं या फिर हम लोग झारखंड की बात करते हैं, चाहे फिर हरियाणा की बात करते हैं, सभी जगह कॉमर्स की बात हम लोग करने वाले हैं। और कॉमर्स में जो सिलेबस होता है वो ज़्यादातर एक जैसा ही रहता है, कुछ में कुछ जो रहते हैं वो कुछ चीज़ें हट जाती हैं, कुछ चीज़ें ऐड हो जाती हैं। तो उनको मैं आप लोगों को अच्छी तरीके से वन बाई वन पूरी क्लासें आप लोगों के लिए कर रहा हूँ। और अगर आप लोगों को विजिट करनी है तो SP Education चैनल पर आप लोग आराम से विजिट कर सकते हैं। तो आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी, तो प्लीज़ अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you, thank you for watching.